स्वागत है आप सबका हमारे channel agriculture point में। और दोस्तों मैं लेकर आया हूं BSc agriculture 6th semester का जो नेक्स्ट पेपर होना है, disease of field and horticulture crops and their management second का, उसके महत्वपूर्ण objective questions लेकर आया हूं। दोस्तों यदि वीडियो के पार्ट वन को नहीं देखा है आपने तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पड़ा है, वहां से देख सकते हैं, उसमें बहुत ही ज़्यादा important question है। तो चलता हूँ वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। पहला क्वेश्चन मेरा है कि गेहूं का अनावृत कंद रोग का कारक है। तो गेहूं का अनावृत कंद रोग का कारक कौन सा होता है? एस्टिलागो सेगेटम ट्रिटिसाई होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों, पाउडरी मिल्ड्यू ऑफ वीट रोग का कारक है। तो पाउडरी मिल्ड्यू ऑफ वीट रोग का कारक कौन सा है? एरिसाइफी ग्रामिनिस ट्रिटिसाई होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों, red rot of sugar cane का कारक है। तो गन्ना का जो लाल सड़न रोग होता है उसका कारक क्या होता है? तो कोलेटोट्रिकम फल्केटम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों, grassy shoot disease of sugar cane रोग किसके द्वारा होता है? तो यह किसके द्वारा होता है? माइकोप्लाज्मा द्वारा होता है। दोस्तों वीडियो में क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को लगातार लास्ट तक देखिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ही ना भूलेगा। चलता हूं अगले क्वेश्चन की तरफ। Sclerotinia stem root of sunflower रोग का पैथोजन है। तो, तो इसका पैथोजन है स्क्लेरोटिनिया स्क्लेरोसियोरम द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों, ब्लैक रस्ट या स्टेम रस्ट रोग का कारक है। तो दोस्तों कौन सा है? पक्सीनिया ग्रामिनिस ट्रिटिसाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों, अल्टरनेरिया ब्लाइट ऑफ मस्टर्ड रोग का कारक है। तो कौन सा है? अल्टरनेरिया ब्रेसिकाई होता है। दोस्तों क्वेश्चन इसी प्रकार से परीक्षा में पूछे जाएंगे, तो आपको थोड़ा इंग्लिश में भी वहाँ पर दिए होंगे, पूरा टोटल हिंदी में नहीं होंगे, तो आपको इसी अकॉर्डिंग में पढ़ना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, विल्ट ऑफ ग्राम रोग का कारक है। तो विल्ट ऑफ ग्राम रोग का कारक कौन सा है? फ्यूजेरियम ऑक्सीस्पोरम है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, रस्ट ऑफ लेंटिल रोग का कारक है। तो लेंटिल का कारक कौन सा है रस्ट का? तो यूरोमाइसिटीज वेशिमिया फेबिस द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, ब्लैक आर्म ऑफ कॉटन रोग का कारक है। तो कौन है दोस्तों? तो जेंथोमोनास एक्सोपोडिस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, रस्ट ऑफ पी रोग का पैथोजन है। तो कौन सा है पैथोजन दोस्तों?
तो दोस्तों इसका क्वेश्चन आप मुझे आंसर कमेंट बॉक्स में बताएंगे, रस्ट ऑफ पी का पैथोजन। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, सिस्टस कैंकर रोग का रोग कारक है तो कौन सा होता है रोग कारक? तो जेंथोमोनास कैम्पेस्ट्रिस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों, लीफ कार्ल ऑफ पीच रोग का रोगजनक है तो कौन सा रोगजनक है? टेफिना डिफार्मेंट होता है, मेंस होता है टेफिना डिफार्मेंस। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, डाउनी मिल्ड्यू ऑफ कुकरबिट्स रोग का रोगजनक है तो कौन सा है दोस्तों? स्यूडोस्पोरा क्यूबेंसिस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, पाउडरी मिल्ड्यू ऑफ ग्रेप्स रोग का कारक है तो दोस्तों कौन सा है? अंसुनेला निकेटर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों, एप्पल स्कैब रोग का रोगजनक है तो कौन सा है? ये दो रोगजनक दोस्तों हैं विनिटूनिया टूरिया इनक्विलिस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों, पर्पल ब्लॉच ऑफ ओनियन रोग का कारक है तो कौन सा है दोस्तों? अल्टरनेरिया पोरी होता है। दोस्तों वीडियो को लाइक करते रहिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों के पास शेयर कर दीजिए जिससे उनका भी फ़ायदा हो सके। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों है, लीफ स्पॉट ऑफ टर्मरिक रोग का कारक है तो कौन सा है टर्मरिक रोग का कारक? तो कोलोटोट्राइकम कैप्सिकी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आता है, चिली लीफ कार्ल रोग का कारक किसके किससे होता है? तो दोस्तों चिली लीफ कर्ल वायरस से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों, डाई बैक ऑफ रोज़ रोग का रोगजनक है तो कौन सा है? तो बोटाराइटिस सिनेरेरिया होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, कॉमन स्कैब ऑफ पोटैटो रोग का रोगजनक है तो कौन है दोस्तों? स्टेप स्टेप्टोमाइसिटीज स्कैबिस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, ब्लैक स्कार्फ ऑफ पोटैटो रोग का रोगजनक है तो कौन सा है? राइजोक्टोनिया सोलेनाई होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, पोटैटो मोज़ेक रोग से संबंधित है तो किस रोग से संबंधित है? Potato virus X Y S A द्वारा संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, विल्ट मोजेक रोग किसके द्वारा संचारित होता है? तो दोस्तों कांटेक्ट द्वारा होता है, संपर्क द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, लाल सड़न रोग किसमें लगता है? तो लाल सड़न रोग जो होता है गन्ने में लगता है, शुगर केन में। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, प्याज में बैंगनी धब्बे किसके कारण होते हैं? तो दोस्तों किसके कारण होते हैं? फंगस अल्टरनेरिया पोरी के द्वारा होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, गुलाब जो है किसका राष्ट्रीय पुष्प है? तो इंग्लैंड का राष्ट्रीय पुष्प गुलाब है। तो दोस्तों वीडियो के पार्ट वन आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, वहां से जाकर आप देख सकते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।